नमस्ते विद्यार्थी मित्रों तो हमने पाठ वन में पाठे क्याताया चित्रपाठ के चित्र की चर्चा की उसका वर्णन किया आज हम पाठ टू में उस चित्र के आधार पर दिये गए अभ्यास वाध्याई के प्रश्णों की चर्चा करेंगे तो आज अब्यास में पहला प्रश्ण है चित्र देखकर फूलों के नाम की सुची बनाईए तो जो हमने पाट एक में बना दी थी जैसे हमारे इस चित्र में चमपा, गुडहल, सुरियमुखी, गेंदा, बेला, फिद गुलाब, फिर बारहमासी तो ये सब फूल दिखाई देते हैं चित्र में नहीं ऐसे फूलों की सुची बनाईए तो आप उसमें चमेली, रातरानी, कमल, आधी कई फूल के नाम लिख सकते हो फिर तीसरा प्रश्ण चित्र देखकर यातायात के साधनों की सुची बनाईए तो ये तो आप सब बहुत अच्छी तरह बना सकते हो क्योंकि आपके सामने सड़क पर चलने वाले, हवा में उडने वाले और पानी पर तैनने वाले साधन दिखाई देते हैं और उसकी चर्चा हमने वीडियो में की है उन यातायात के साधनों के नाम बता ये जो चित्रा में नहीं है तो आप ट्रक लिख सकते हो, फिर आप साइकिल लिख सकते हो फिर आप तांगा, बैल गारी, उट गारी, रोकेट कुछ भी लिख सकते हो जो इस चित्रा में नहीं हो आगे आपने जिन यात्यात के साधनों के नाम लिखे है उन्हें नीचे दिये गए तालिका तालिका यानि जो हमें पाड़ दिये गए है उसमें वर्गी कृत कीजिए वर्गी कृत कीजिए यानि उसके हिसाब से हमें लिखना है कि दो पईये वाले तो हमारे जो चित्र में है वही motorcycle, scooter, फिर आप cycle भी लिख सकते हो, फिर आप तांगा, बैल गाड़ी भी लिख सकते हो फिर तीन पईये वाले तो हमने ने कहा था रिक्षा, चार पईये वाले तो motor car, उंट गाड़ी, कुछ भी हो सकता है चार से अधिक तो bus, rail गाड़ी आधी हो सकता है सडक पर चलने वाले यातायत के साधन के नाम, हवा में उडने वाले साधनों के नाम, और पानी पर चलने वाले यातायत के साधनों के नाम तो ये भी आप अच्छी तरह से लिख सकते हो अब ये है जो हमें समझना है कि नीचे दिये गए टिकिट का चित्र देखकर प्रश्णों के उत्तर दीजिए तो हमें यहाँ पर तो टिकट दिया है एक है मुंबई से अमदावद जाने का ड्रेलवे का टिकट और एक है हडद से चिलोडा जाने का बस का टिकट तो यह क्या है तो आप कह सकते हैं कि यह टिकट है बस का टिकट कहां से कहां तक का है तो मैंने कहा ना कि बस का टिकट हडद से चिलोडा तक का है फिर देलवे का टिकट कहां से कहां तक का है तो मुंबई सेंट्रल से अहम्दाबाद का है बस के टिकट में कितना किराया लिखा है ये बस का टिकट है तो बस के टिकट में हमें 91 रुपिये लिखा है रेलवे का टिकट पढ़कर किराया बताइए तो हमें वहाँ पर 204 रुपिये दिखाई देते है रेलवे टिकट का दिनांग बताइए तो इसका दिनांग है 11.11.2011 बस और रेलवे के अलावा कहां कहां टिकट लगता है तो आप तो बहुत सारी जगह पे गए होगे और बैठे होगे जहां टिकट देना पड़ता है तो जैसे हवाई जहाँ दर्याई जहाँ और बहुत सारी जगह पे हमें टिकट देना पड़ता है यहाँ पे प्रश्ण नमबर साथ में कुछ चित्र दिये है और दोनों चित्र का हमें अवलोकन करना है और उसमें जो बेध है वो देखना है आप ऐसे मुहावरे पहले कर चुके होगे तो आपको अच्छी तरह आता होगा तो आपको उसे करना है पिर स्वाध्याई अब तुम किस प्रकार जाते हो? मामा के गर तो आपके मामा का गर अगर नजदीक हो तो आप पैदर भी जाते होगे थोड़ा दूर हो तो अपनी साइकिल पर जाते होगे बहुत दूर हो थोड़ा ज्यादा दूर हो तो आप बस या रेलवे के आधार पर जाते होगे उसे रेल गाड़ी में बैट कर भी जाते होगे और बहुत दूर होगा तो आप उसे हवाई जहांच पर भी बैटके जाते होगे तो उसके आधार पर हमें कुछ प्रश्न के चवाब देने है फिर यहाँ पर आपने जिस पर सवारी की है उस पर आपको टिक करना है जैसे कि तुमने मैं टिक करती हूँ कि मैंने ये तांगे पर सवारी की है ये गोडा गाडी है तो मैंने गोडा गाडी पर सवारी की है तो मैंने सवारी की है फिर ये कार है तो मैंने की है लेकिन उन्ट पर मैंने नहीं की है तो आप अपनी तरह से उसका आंसर दे सकते हो पढ़िये, समझिये और स्राइट की निशानी कीजिए तो किस पे टिकेट लगता है? किस में पैसे लगते हैं? और कौन से साधन पे हम मुक्त जा सकते हैं? तो अगर हम गोडा गाड़ी में बैठेंगे तो हमें पैसा लगेगा, टिकेट लगेगा नई इस तरह हम कार में बैठेंगे तो भी पैसा लगेगा उन पर भी पैसा भी लगता है और मुक्त में भी जा सकते हैं यहाँ पर भी अपने अगर अपनी बेल गाड़ी हो तो मुक्त में जाते है या फिर अगर दुसरे की है तो पैसा भी देना पड़ता है और रेल गाड़ी में टिकट लगता है तो इस प्रकार आप आंसर दे सकते हो यहाँ पर कुछ फूल दिये है उसके नाम जैसे ये कमल है ये कमल है ये मोगरा है फिर ये गुडहल है और ये गुलाब है ये मोगरे का फूल हमारे बुक में नहीं है अब प्रश नमबर पांच निमनलिखी चित्रों के आधार पर कहानी लिखे आपको इस चित्र को देखके समझ में आई गया होगा कि ये चित्र एक कहानी बताता है और उस कहानी का नाम है चरवाहा और बाग ये कहानी आपने बहुत बार पढ़ी और सुनी होगी तो आपको इस चित्र को देखते जाना है और उसके आधार पर कहानी बनानी है अखके लेकर चर्वाहा जंगल में चराने उसे ले जाता था फिर एक बार उसे मजाक सूजी और उसने क्या किया जोर जोर से व कि चलाने रगा कि बाग आया बाग आया चर्वाह की आवाज सुनकर गाउं गाओं के लोग वहाँ पे दोड़ कर आ गए उसे देखका चरवाहा हसने लगता है और कहता है कि मैं तो मज़ा कर रहा था लोग चरवाहे की बात सुनकर उसको फुस्ते हुए वापस चले जाते है एक बार सच में चरवाहे की बेड़ बकरियों को खाने के लिए बाग आ जाता है अब चरवाहा जोर जोर से चिलाता है बाग आया बाग आया लेकिन उसकी आवाज सुनकर कोई गाओं के कोई लोग भी यहाँ पर आते नहीं है बाग क्या करता है उसकी सारी बेड़ बकरियों को खा जाता है चरवाहा अपनी जान बचाने के लिए पेड़ पर चड़ जाता है और इस प्रकार हमें ये सीख मिलती है इस कहानी से कि हमें अपनी बुरी आदत को दूर करना चाहिए हमें इस प्रकार जुठ नहीं बोलना चाहिए मातरुबासा में अनुवाद कीजिए वो तो आप बहुत अच्छी तरह करते हैं और इतना जानिये ये योग्यविस्तार इतना जानिये भी आपको ये हूमवर्क में लिखना है जैसे साइकिल तो साइकिल आपको सारे सब्द की ये वर्तनी यानि जोडनी सही तरह से लिखनी है और सुन्दर अक्सर में होमवर्क लिखना है तो आसा है कि आप सबको इस पार्ट की समझ अच्छी तरह हो गई होगी और आप अच्छी तरस से स्वाद्याय अभ्यास अपनी तरस से लिख सकोगे Thank you